अमिताभ बच्चन को Bollywood का शहंशाह कहा जाता है। उनके देश ही नहीं पूरी दुनिया में लाखों फैंस हैं। अमिताभ बच्चन ने पहली बार बताया कि वो Bollywood में किसके फैन हैं। ये और कोई नहीं बल्कि वेटरन एक्ट्रेस waheeda rehman हैं। जी हाँ, अमिताभ ने रियलिटी show सुपरस्टार सिंगर के मंच पर बताया कि वो waheeda rehman के कितने बड़े प्रशंसक हैं। अमिताभ बच्चन ने कहा, फिल्म रेशमा और शेरा में मुझे पहली बार उनके साथ काम करने का मौका मिला। शूटिंग के समय एक सीन था जिसमें सुनील दत्त और वहीदा जी को नंगे पैर रेगिस्तान में बैठना था। वहां ज्यादा तापमान की वजह से जूतों के साथ बालू में खड़ा रहना असंभव था। अमिताभ बच्चन ने बताया कि इस बात को लेकर वो इतने चिंतित थे कि वहीदा जी ऐसी परिस्थितियों में किस तरह से शूटिंग कर पाएंगी और वो भी बिना जूतों के। इसलिए जैसे ही निर्देशक ने ब्रेक लेने को बोला, मैंने बिना किसी समय गवाए वहीदा जी की जूती को उठाया और उनकी तरफ भागा। मैं ये भी बयान नहीं कर सकता कि मेरे लिए वह पल कितना स्पेशल था। dilip kumar जी और waheeda rehman ये मेरी जिंदगी के दो आदर्श हैं। आज तक waheeda rehman मेरे लिए सबसे खूबसूरत महिला रही हैं। वह न केवल एक अच्छी अभिनेत्री है बल्कि नेचर से वह एक अच्छी इंसान भी है। मेरे लिए वहीदा जी भारतीय नारी का एक आदर्श उदाहरण है। वहीदा जी ने हमारी Bollywood इंडस्ट्री को काफी बड़ा और असाधारण योगदान दिया है, जिन्हें शब्दों के माध्यम से बयान नहीं किया जा सकता। बता दें कि अमिताभ बच्चन ने waheeda rehman संग त्रिशूल, अदालत और नमक हलाल जैसी फिल्मों में साथ काम किया है। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।